नमस्कार दोस्तों, direct Vedic remedies चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। अन्न पुण्य, किसी भूखे को भोजन कराना, चाहे वह मनुष्य हो या जानवर, अपने सच्चे हृदय से उनको भोजन कराना, यह पहला सबसे बड़ा पुण्य है। शयन पुण्य, निराश्रित मनुष्य या जानवरों को आश्रय देना, यह दूसरा सबसे बड़ा पुण्य है। वचन पुण्य, यदि आपके पास ना भोजन है और ना धन है किसी को दान करने के लिए, तो आप अपनी निर्दोष वाणी से व अपने मधुर शब्दों से अन्य के दुखों को सुखों में परिवर्तित कर सकते हैं, अर्थात उन्हें सुख पहुंचा सकते हैं। नमस्कार पुण्य, अपनों से बड़ों वह छोटों के प्रति नम्रतापूर्ण व्यवहार रखना, यह सबसे बड़ा पुण्य है। बड़े बुजुर्गों के चरण स्पर्श करने मात्र से ही आपके पाप पुण्य में बदल जाते हैं। मन पुण्य, हृदय में सभी प्राणियों के प्रति सुख की भावना रखना और अहिंसा का पालन करना बड़ा पुण्य है। अर्थात पुण्य वह है जो आप अपने पवित्र हृदय, द्वेष मुक्त चित्त व मस्तिष्क के उच्च भाव व उच्च विचारों के साथ करते हैं।